चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास सेवेंथ मैथ्स की एक्सरसाइज 8.3 का क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन में हमसे कहा गया है अगर Meena 45 रुपीस इंटरेस्ट देती है एक साल के लिए, ठीक है, 9% रेट ऑफ इंटरेस्ट से, तो हमने बताना है कि उसने कितना सम बोरोड किया है, उसने कितना पैसा उधार लिया है। तो क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि Meena ने कितना पैसा उधार लिया है अगर वो 45 रुपीस ब्याज का देती है, इंटरेस्ट देती है एक साल के लिए, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट है 9% पर एनम, ठीक है, एक साल का रेट ऑफ इंटरेस्ट है 9%, ठीक है। तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं, है ना। अब देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमें दिया गया है कि इंटरेस्ट है रुपीज फोर्टी फाइव, तो इंटरेस्ट आई यहां पर है रुपीज फोर्टी फाइव, ठीक है। अब देखिए हमसे कहा गया है कि एक साल के लिए ये इंटरेस्ट पेड, पेड किया जाता है, एक साल के लिए ये इंटरेस्ट पेड किया जाता है, ठीक है। तो टाइम कितना है, 1 ईयर, है ना, एक साल है, और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी दिया है 9%, है ना, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आर भी हमें दिया है 9%। हमने बताना है कि उसने कितना सम, Meena ने कितना सम यानी कि कितना रकम, कितना पैसा बोरोड किया है, ये हमने बताना है। तो हम सम को यानी कि जो पैसा उसने बोरोड किया है उसको हम पी मान लेते हैं, हाँ, लेट सम बोरोड, जो पैसा उसने उधार लिया है उसको हम क्या मान लेते हैं, उसको हम मान लेते हैं बीपी, प्रिंसिपल मान लेते हैं उसको, ठीक है, बीपी। अब देखो हमें फॉर्मूला तो आता ही है, फॉर्मूला होता है सिंपल इंटरेस्ट का, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है I is equal to P into R into T upon hundred, ठीक है। हम क्या करेंगे, 100 को क्रॉस में आई के साथ में मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आई इंटू हंड्रेड हो जाएगा। फिर आर इंटू टी को हम जब, अ, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में लेकर के आएंगे तो ये आई इंटू हंड्रेड के नीचे डिवाइड में आ जाएगा। आर इंटू टी जब राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में आएगा तो आई इंटू हंड्रेड के नीचे डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है। एंड राइट हैंड साइड में रह जाएगा सिर्फ पी, यहाँ पर राइट हैंड साइड में रह जाएगा पी। तो हमारे पास में यहाँ पर पी का यानी कि प्रिंसिपल का फॉर्मूला हो गया I into hundred, interest into hundred upon R into T यानी कि रेट इंटू टाइम। तो प्रिंसिपल का फॉर्मूला आपने अच्छी तरीके से याद रखना है। प्रिंसिपल का फॉर्मूला होता है interest into hundred upon rate into time, ठीक है। अब देखिए आई इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कितना है यहाँ पर, इंटरेस्ट क्वेश्चन में हमें दिया है फोर्टी फाइव रुपीज ना, तो हम आई की जगह पे लिखेंगे फोर्टी फाइव, फिर है इनटू, फिर है हंड्रेड, करेक्ट। नीचे आर है, आर यानी कि rate of interest, rate of interest question में है नाइन परसेंट, तो हम रेट ऑफ इंटरेस्ट आर की जगह पे लिखेंगे, आर की जगह पर हम लिखेंगे नाइन, फिर इनटू, फिर टी है यानी कि टाइम, टाइम यहां पर कितना है, वन ईयर है, तो टाइम की जगह पर आएगा वन। तो हमारे पास में पी अब कैलकुलेट करके यहां से हम निकालेंगे, तो देखिए नाइन फाइव या फोर्टी फाइव होता है, फाइव इंटू हंड्रेड हो जाएगा फाइव हंड्रेड, तो पी आ गया हमारे पास में कितना आ गया, पी आ गया five into hundred five hundred. तो इसको कैलकुलेट करके हमने प्रिंसिपल पी को निकाला फाइव हंड्रेड। तो जो Meena है, Meena ने कितना सम बोरोड किया था, Meena ने देखो हमने स-, आ, लिखा था कि Meena ने जो सम बोरोड किया है वो पी है, और पी का वैल्यू हमने यहां पर निकाला फाइव हंड्रेड। तो हम लिखेंगे देयरफॉर जो सम बोरोड किया है, जो पैसा उधार लिया है बाय Meena, जो Meena ने लिया है वो लिया है, कितना लिया है, रुपीज फाइव हंड्रेड, ठीक है। जितना प्रिंसिपल निकला है उतना ही उसने सम बोरोड लिया है ना। तो कितना बोरोड लिया है, रुपीज फाइव हंड्रेड। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर, जहां पर हमने ये निकाला कि Meena ने जो सम बोरोड किया है, जो पैसा उधार लिया है, वो लिया है रुपीज फाइव हंड्रेड।